बच्चों, आज मैं आपको मैग्नेटिक सब्सटेंसेस के बारे में पूरी स्टडी कराने वाला हूँ। मैग्नेटिक सब्सटेंस थ्री टाइप्स के होते हैं, ठीक है? तो हम इनके बारे में पूरा पढ़ेंगे कि ये क्या होते हैं, कैसे होते हैं, पहली बात। और दूसरी बात कि इनका एक्सप्लेनेशन भी पढ़ेंगे, हम इनके एग्जाम्पल्स पढ़ेंगे। तो थ्री टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट है पैरा मैग्नेटिक सब्सटेंसेस, इस नाम को याद रखना है आपको, पैरा मैग्नेटिक सब्सटेंसेस। सेकंड है फेरो मैग्नेटिक सब्सटेंस और थर्ड है डायमैग्नेटिक, ठीक है? पैरा, फेरो और डाई, ठीक है? अब इनमें से सबसे पहले मैं पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस ले रहा हूँ। जब आप इसकी डेफिनेशन लिखोगे तो आपको दो पॉइंट लिखने होंगे। एक तो ये कि जैसे अगर मान लो यहाँ मैग्नेट हो और यहाँ पर हो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस, तो ये फीबली अट्रैक्ट होता है। फीबली मतलब हल्का फुल्का, इनके बीच में क्या लगता है, फीबली अट्रैक्शन। एक बात तो ये लिखनी है। और दूसरी बात, ये वीकर फील्ड से, मतलब यहाँ दूर से पास जा रहा है तो वीकर मैग्नेटिक फील्ड से स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड की तरफ मूव करता है ये, ठीक है। वीकर मतलब जैसे मैग्नेट के दूर होंगे तो कैसा मैग्नेटिक फील्ड होगा, वीकर। तो वीकर मैग्नेटिक फील्ड से स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड की तरफ ये क्या करता है, मूव करता है, टेंड्स टू मूव, ठीक है। तो फीबली अट्रैक्शन फर्स्ट पॉइंट, और सेकंड वीकर टू स्ट्रॉन्गर इसकी मूव करने की टेंडेंसी होती है। इसके बाद आते हैं इसके एग्जाम्पल्स। एग्जाम्पल्स कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है, कि इसके पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के क्या-क्या एग्जाम्पल हैं। तो इसमें एग्जाम्पल आता है एक तो सोडियम, एक कैल्शियम, एक सी you C L two, एक ओ टू, ठीक है। इतने एग्जाम्पल्स आप इसके इजीली याद कर सकते हो। कभी-कभी वन मार्क के क्वेश्चन में इसके एग्जाम्पल्स भी पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। अब ये तो पैरा हो गया। अब ऐसा होता क्यों है, इसका एक्सप्लेनेशन, एग्जाम्पल इसके जरूर याद रख लेना आप। अब पैरा जो मैग्नेटिक सब्सटेंसेस हैं इसमें ऐसा हुआ क्यों, इसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे हम। देखो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस का एक्सप्लेनेशन, तो होता क्या है कि पैरामैग्नेटिक जो सब्सटेंस है इनके अंदर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। लोन पेयर क्या होते हैं, ऐसे इलेक्ट्रॉन जिनमें सिर्फ एक ऑर्बिट में सिर्फ एक सिंगल इलेक्ट्रॉन हो, इसको क्या बोलते हैं हम, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब ऐसे बहुत सारे इलेक्ट्रॉन होंगे, तो ऐसा इलेक्ट्रॉन जब किसी भी एटम में होता है तो वो एटम मैग्नेट बन जाता है, क्योंकि क्या होता है, इसका रोटेशन होता है क्लॉकवाइज, और अगर दूसरा भी है तो उसका और रोटेशन होता है एंटी क्लॉकवाइज। तो अगर एक इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज और एक एंटी क्लॉकवाइज अगर मूव कर रहा है तो दोनों का इफेक्ट मिलके ज़ीरो हो जाता है, ठीक है, जनरली। लेकिन अगर यहाँ से ये गायब कर दिया जाए तो गायब करने पर सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन ही बचता है। ये जो इलेक्ट्रॉन है, ये वाला इलेक्ट्रॉन, ये अपना एक मैग्नेटिक मोमेंट बना लेता है। जब ये एक ऑर्बिट में घूमेगा, इसका, इसका जोड़ीदार नहीं है उसमें, तो जब ये एक ऑर्बिट में घूमेगा तो एक नॉर्थ पोल बन जाएगा उस ऑर्बिट का और एक साउथ पोल बन जाएगा, और साउथ से नॉर्थ की तरफ एक मैग्नेटिक मोमेंट डेवलप हो जाएगा, और वो जो एटम जिसमें ये लॉन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ये एटम मैग्नेट बन जाएगा। इस एटम मैग्नेट को ऐसे, और इसका जो भी मैग्नेटिक मोमेंट की डायरेक्शन होती है <clears throat> वो डायरेक्शन बना के इसको ऐसे शो किया जाता है डायग्राम में। तो क्लियर है, पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस में वो होंगे जिन सब में क्या होंगे, lone pair of electron. Lone pair of electron होता है तो क्या होता है, केवल एक सिंगल इलेक्ट्रॉन होता है, तो उसका एक मैग्नेटिक मोमेंट बन जाता है और उसको, अ, कैंसिल आउट करने के लिए दूसरा मैग्नेटिक मोमेंट नहीं होता। तो ये मैग्नेट जो एटम होता है ये एक मैग्नेट की तरह बिहेव करने लग जाता है। जितने भी एटम होंगे जिनमें लॉन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो सारे के सारे एटम मैग्नेट बन जाएँगे, और एटम मैग्नेट को डायग्राम में इस तरीके से शो किया जाता है। तो पहली बात तो ये कंसेप्ट है। अब आगे क्या होता है वो हम डायग्राम से समझेंगे। <clears throat> ये देखो, ये एक पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस है और इसमें बहुत सारे एटम मैग्नेट्स हैं। अब ये एटम मैग्नेट्स में जो मैग्नेटिक मोमेंट हैं वो इस तरीके से हैं, जैसे ऊपर गया, नीचे गया, ठीक है, इधर साइड में गया, इधर गया, ऐसे करके कहीं भी ये रैंडमली आप बना दो। तो रैंडमली बनाने का मतलब है कि अगर हम इनका टोटल मैग्नेटिक मोमेंट निकालेंगे, कैसे भी बना दिया आपने रैंडमली, ठीक है, absence of external magnetic field, अभी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में इसको नहीं रखा, मतलब इसके पास मैग्नेट नहीं रखी। Absence of external magnetic field का मतलब अभी इसके पास मैग्नेट हमने नहीं रखी है, ये केवल एक पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस है जिसमें ये एटम मैग्नेट्स हैं जो रैंडमली अरेंज्ड हैं। इनका मैग्नेटिक मोमेंट एरो से बताया गया है क्योंकि इनमें lone pair of electron present है। तो अगर इसका एम नेट पूछा जाए तो हम बोलेंगे ज़ीरो, क्योंकि सब एक दूसरे से अगर मिला दिया जाए, वेक्टर एडिशन कर दिया जाए, तो सबका एम नेट क्या आ जाएगा, ज़ीरो। तो यानी कि ये है <clears throat> कि अभी तो इस पूरे मटेरियल का कोई मैग्नेटिक मोमेंट नहीं है। लेकिन हमने क्या करा, अब हमने इस मैग्नेटिक मटेरियल्स, मटेरियल को एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में अप्लाई करा और उसमें रख दिया, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में अप्लाई कर दिया बी। तो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में इसको रखते ही अब इन सब पर लगता है एक टॉर्क। क्या लगता है, टॉर्क। हमने पढ़ा है कि अगर किसी भी मैग्नेट को अगर हम एक्सटर्नल फील्ड में रख दें तो उस पर टॉर्क लगता है, लगता है ना टॉर्क, तो वो टॉर्क उसको घुमाता है, रोटेट करता है। तो ये टॉर्क की वजह से सब रोटेट हो जाएँगे और रोटेट होके ये पैरेलल हो जाएँगे मैग्नेटिक फील्ड के, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के। दिख रहा है आपको, ये सारे के सारे पैरेलल हो गए।
ये देखो, तो अब एक मैग्नेटिक मोमेंट इंड्यूस हो जाएगा जिसकी डायरेक्शन मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन के इक्वल होगी। तो ये होता है, एक तो जब एक्सटर्नल फील्ड नहीं लगाते तो, तो M net, M net zero होता है। जब एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगा दिया जाता है तो एक एम नेट हमें मिलने लग जाता है in the direction of external magnetic field. अगर ये दोनों की डायरेक्शन सेम है तो ये मटेरियल अट्रैक्शन फील करता है मैग्नेटिक फील्ड के अंदर। अगर इसको मैग्नेटिक फील्ड में रख देना तो ये मैग्नेट से क्या होगा, अट्रैक्ट होगा। तो इसीलिए पैरामैग्नेटिक जो सब्सटेंस है वो अट्रैक्शन एक्सपीरियंस करते हैं जब उन्हें मैग्नेट के पास में रखा जाता है। तो क्यों? क्योंकि दोनों बी और एम नेट एक ही डायरेक्शन में हैं। तो बच्चों ये फर्स्ट था पूरा आपका पैरा, इसके बाद आता है फेरो। अब फेरो की जब डेफिनेशन लिखते हैं हम फेरो मैग्नेटिक, तो इसका हमें दो बातों का ध्यान रखना है, वो हमें समझनी है पैरा की जैसे समझी थी हमने। फिर इसके बाद आपको क्यूरी लॉ बताऊंगा पूरा दोनों के लिए, पैरा के लिए अलग होता है, फेरो के लिए अलग होता है क्यूरीज लॉ। तो पहले आप फेरो समझ लो। फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस वो होते हैं बच्चों जो ये अगर मैग्नेट है और ये फेरो है तो ये भी अट्रैक्ट होगा, मैग्नेट की तरफ जाएगा, अट्रैक्शन होगा। लेकिन ये अट्रैक्शन पहले जब पैरा था तो फीबली अट्रैक्शन था, अब कैसा होगा, स्ट्रांग होगा। ये कैसा होगा, स्ट्रांग अट्रैक्शन, ये तेजी से जाएगा, बहुत ज़्यादा स्पीड से जाएगा, स्ट्रांग अट्रैक्शन होगा, ठीक है। और दूसरी बात वो तो है ही, ये किधर जा रहा है, ये भी वीकर फील्ड से स्ट्रॉन्गर फील्ड की तरफ जा रहा है, मैग्नेट के पास जा रहा है, यानी कि वीकर फील्ड से कहाँ जा रहा है, स्ट्रॉन्गर फील्ड की तरफ। तो ये बस इत-, इतना सा डिफरेंस है। पैरा और फेरो में क्या डिफरेंस है कि दोनों अट्रैक्ट होते हैं, लेकिन पैरा फीबली अट्रैक्ट होता है और फेरो स्ट्रांगली अट्रैक्ट होता है इन द मैग्नेटिक फील्ड। और दूसरी बात वो सेम है कि दोनों वीकर मैग्नेटिक फील्ड से स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड की तरफ मूव करने की टेंडेंसी रखते हैं। इसके एग्जाम्पल्स की बात की जाए तो इसका एग्जाम्पल एफ ई है, सी ओ, एन आई और F E two O three, जिसको मैग्नेटाइट भी बोला जाता है। <clears throat> तो ये सब इसके एग्जाम्पल हैं, ये भी एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं। ये सब कौन से हैं, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स हैं। अब क्या होता है आगे वो समझो कि अब फेरो और पैरा में जो डिफरेंस आ रहा है ना, वो केवल इनका अट्रैक्शन कैसा है उसका है, फीबली है या स्ट्रॉन्गर है। तो <clears throat> अब ऐसा क्यों होता है सुनो, ये एक पैरा था, इसमें बहुत सारे एटॉमिक मैग्नेट थे, इधर उधर सब जगह बिखरे हुए पड़े हुए थे, कोई किधर जा रहा था, कोई किधर जा रहा था, ऐसे थे ये।
ठीक है, अब इस मैग्नेट ने अपने पड़ोसी मैग्नेट को, <clears throat> इसने अपना मैग्नेटिक फील्ड बनाया और अपने पड़ोसी मैग्नेट से कहा तू भी मेरी डायरेक्शन में घूम जा, तो ये बेचारा ये भी घूम गया। फिर इन दोनों ने मिलके इससे कहा कि तू भी बिल्कुल थोड़ा सा और घूम जा तो, तो हमारी डायरेक्शन में हो जाएगा। फिर इन तीनों ने इसको भी अपनी डायरेक्शन में घुमाया, रोटेट किया, टॉर्क लगाते हैं ये, ये चारों मिलके इसको टॉर्क लगाएंगे तो ये, तो ये इस तरीके से कुछ ऐसे <clears throat> एरिया बन जाएंगे जिसमें जितने भी एटम मैग्नेट हैं उन सबकी मैग्नेटिक मोमेंट की डायरेक्शन सेम होगी। इन एरिया को बोलते हैं डोमेन्स। इस एरिया को क्या बोलते हैं हम? डोमेन्स। इसमें बहुत सारे atomic magnet, ten S to the power fifteen से भी ज़्यादा एटॉमिक मैग्नेट मिलके एक ऐसे एरिया का निर्माण करते हैं जिसमें सारे के सारे एटॉमिक मैग्नेट के मैग्नेटिक मोमेंट एक ही डायरेक्शन में होते हैं। इन एरिया को डोमेन कहते हैं। ये वाला है, ये वाला इधर अपना काम कर रहा होगा, इधर घुमा रहा होगा सबको, सब इधर घूमो मेरी डायरेक्शन में, तो ये इसने भी अपना एक अलग से एक डोमेन बना लिया होगा। तो ऐसे करके जगह जगह पर ये डोमेन इस तरीके के बनने लग जाते हैं। ठीक है, अब ये डोमेन्स जब बन गए, इसके अंदर इतने सारे एटम मैग्नेट एक डोमेन के अंदर होते हैं, ten S to the power fifteen से भी ज़्यादा एटॉमिक मैग्नेट इसके अंदर होते हैं। अब होता क्या है, एक्सप्लेनेशन देखो इनका। <clears throat> अब क्या होता है, ये मैं ferromagnetic substance ले रहा हूँ और इसमें डोमेन्स बना रहा हूँ। इसमें डोमेन्स इस तरीके से होते हैं कि जैसे ये वाला डोमेन है, इसमें सब एटॉमिक मैग्नेट इस डायरेक्शन में, ये वाला डोमेन है, इसमें सब इस डायरेक्शन में, इस तरीके से अलग-अलग डायरेक्शन इनकी होती है जो कि आपको शो की गई है। अब आप अगर इन सबका नेट मैग्नेटिक फील्ड मोमेंट निकालोगे तो वो ज़ीरो ही आएगा। M net, M net is equal to zero. Absence of external magnetic field, magnetic field अभी नहीं लगा रखा है, और ये है वन डोमेन, ये वन, एक वन डोमेन। अब हमने क्या करा, इसको भी एक्सटर्नल फील्ड में रखा। इसमें हम बीच वाली एक स्थिति भी बताएंगे, फिर एक लास्ट वाली बताएंगे, तीन पोजीशन की बात करेंगे। एक एक्सटर्नल फील्ड लगा दिया, लगा दिया एक्सटर्नल फील्ड। तो होता क्या है कि जो डोमेन इस एक्सटर्नल फील्ड की डायरेक्शन में होता है उसका एरिया बढ़ता जाता है, और जो डोमेन्स अलग-अलग डायरेक्शन में होते हैं वो धीरे-धीरे छोटे होते जाते हैं। मतलब होगा क्या, ये वाला तो धीरे-धीरे बड़ा होता जाएगा, ये वाला डोमेन जिसकी डायरेक्शन एक्सटर्नल फील्ड में है वो बड़ा होता जाएगा और आस पड़ोस वाले बहुत ही छोटे से डोमेन्स रह जाएंगे। और एक समय ऐसा आएगा कि पूरा का पूरा मटेरियल एक डोमेन बन जाएगा और सब मैग्नेटिक मोमेंट एक ही डायरेक्शन में आ जाएंगे, और जो एम नेट है वो हमें इस डायरेक्शन में मिल जाएगा।
अब ये पूरा का पूरा मटेरियल एक डोमेन बन गया है। इस तरीके से होता है। जब ऐसा था नॉर्मल, कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं लगाया था तो एम नेट ज़ीरो था, क्योंकि सबकी डायरेक्शन रैंडम में थी। जब हमने मैग्नेटिक फील्ड लगाया तो जो डोमेन मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में था वो बढ़ बड़ा होता गया, बाकी छोटे छोटे होते होते ख़त्म हो गए और पूरा मटेरियल एक डोमेन बन गया। अब इसमें एम नेट और बी की डायरेक्शन देखो, दोनों की डायरेक्शन सेम है, तो ये मटेरियल भी क्या एक्सपीरियंस करेगा in the magnetic field, attraction. और ये किधर जाएगा, वीकर से स्ट्रॉन्गर की तरह। मैंने बताया था इन दोनों की डायरेक्शन अगर सेम आती है तो अट्रैक्शन अलग अलग आएगी, अपोज आई, अपोजिट आएगी तो रिपल्सन। ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, अब इसमें अट्रैक्शन स्ट्रॉन्ग क्यों था? क्योंकि वहां पर जो काम अलग अलग मैग्नेट करते थे, पैरा में तो अलग अलग मैग्नेट करते थे, और यहाँ पर वो काम पूरा डोमेन करता है मिलके, पूरा एक डोमेन, उनकी यूनिटी काम आती है। ठीक है, एक अकेला और एक सब मिलके, ten S to the power fifteen से भी ज़्यादा एटॉमिक मैग्नेट मिलके जब वो काम करेंगे तो वो काम पहले से क्या होगा, स्ट्रॉन्गेस्ट होगा। तो इसीलिए ये स्ट्रॉन्गर अट्रैक्शन इस कंडीशन में एक्सपीरियंस करता है मटेरियल। एग्जाम्पल हो गया, एक्सप्लेनेशन हो गया। अब इनसे रिलेटेड क्यूरीज लॉ आते हैं बच्चों, तो वो बहुत ही सिंपल लॉ है, वो भी अपन इसमें कंप्लीट कर लेते हैं वीडियो में। पैरा को अपन थर्ड वीडियो में ले लेंगे। क्यूरीज लॉ बहुत ही अच्छा लॉ है और बोर्ड एग्जाम में तो कई बार आता है ये। तो ये दोनों के लिए अलग अलग है। पहले मैं बताता हूँ पैरा के लिए क्या है। For paramagnetic materials, paramagnetic materials के लिए ये बोला गया कि जो ससेप्टिबिलिटी होती है, जो ससेप्टिबिलिटी होती है वो एब्सोल्यूट टेम्परेचर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। ससेप्टिबिलिटी क्या होती है? ससेप्टिबिलिटी का मतलब ये होता है कि किसी भी मटेरियल में मैग्नेटाइज होने का जो प्रॉपर्टी है वो ससेप्टिबिलिटी से पता चलती है कि वो कितनी जल्दी मैग्नेटाइज होता है और कितना ज़्यादा मैग्नेटाइज होता है। तो ससेप्टिबिलिटी जितना जितना टेम्परेचर आप बढ़ाते जाओगे, आप क्या गर्म करते जाओ पैरा पैरा मैग्नेटिक सब्सटेंस को क्या करते जाओ, हीट देते जाओ, गर्म करते जाओ, तो उसकी ससेप्टिबिलिटी कम होती जाती है। ठीक है, ये रेसिप्रोकल का रिलेशन एक यहाँ पे मिलता है। और अगर यहाँ पे कांस्टेंट लगा दें तो वो सी अपॉन टी हो जाता है। सी को कहते हैं कांस्टेंट, कौन सा कांस्टेंट है ये, क्यूरी ने लगाया था, इसलिए इसको बोल दिया गया क्यूरीज कांस्टेंट। तो ये तो है किसके लिए, पैरा के लिए। ठीक है, अब आता है दूसरा नंबर फेरो का। फेरो में भी होता है ऐसा ही, लेकिन फेरो के लिए थोड़ा सा ये चेंज हो जाता है फॉर्मूला। क्या चेंज होता है वो मैं आपको बता रहा हूँ, उस फॉर्मूले के बारे में अपन सब कुछ पढ़ लेंगे। टी तो एब्सोल्यूट टेम्परेचर है, एब्सोल्यूट टेम्परेचर मतलब वो टेम्परेचर जो केल्विन में होता है। अगर डिग्री सेंटीग्रेड में दे रखा है तो आपको उसको केल्विन में चेंज करना पड़ता है, तो वो कहलाता है एब्सोल्यूट टेम्परेचर। ठीक है, 273 को प्लस कर देना, डिग्री सेंटीग्रेड के टेम्परेचर में 273 प्लस कर देना, केल्विन में आ जाएगा, और केल्विन में आते ही वो कहलाएगा एब्सोल्यूट टेम्परेचर टी।
तो यहाँ पे हम जो फॉर्मूले में टी की वैल्यू रखते हैं वो केल्विन में रखते हैं, ये बात ध्यान रखना। फेरोमैग्नेटिक के लिए जो ससेप्टिबिलिटी होती है उसमें फॉर्मूला होता है C upon T minus T C. C तो क्यूरी कांस्टेंट है, टी एब्सोल्यूट टेम्परेचर है, टी सी एक नई चीज़ आ गई है यहाँ पर, टी सी है क्यूरीज टेम्परेचर, ये भी क्यूरीज टेम्परेचर। अब क्यूरीज टेम्परेचर होता क्या है वो समझो। क्यूरीज टेम्परेचर वो होता है बच्चों, क्या होता है जब आप टेम्परेचर को इंक्रीज करोगे ना, फेरोमैग्नेटिक की ससेप्टिबिलिटी कम होगी। मतलब अच्छा खासा मैग्नेट बन रहा था ये, आपने इसको गर्म कर दिया तो इसके अंदर जो मैग्नेटिज्म अब आप डेवलप कर पाओगे वो पहले के मुकाबले कम हो जाएगा। तो गर्म करने पर मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी कम होने का यही मतलब होता है कि धीरे धीरे ये कम, अब अच्छा मैग्नेट नहीं बन रहा है, धीरे धीरे इसकी मैग्नेटिज्म की जो कैपेबिलिटी है वो लूज हो रही है। तो एक समय ऐसा आएगा कि जो फेरो है वो इतना बेकार मटेरियल हो जाएगा कि वो पैरा जैसा लगने लग जाएगा। फेरो चेंज हो जाएगा किसमें, पैरा में। तो जिस मिनिमम टेम्परेचर पर ये पैरा बन जाता है, फेरो क्या बन जाता है, पैरा। पैरा की मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी कम होती है, फेरो की बहुत ज़्यादा होती है। पर गर्म करने से ससेप्टिबिलिटी कम होती जाती है और जब वो पैरा की रेंज में आ जाती है तो जो ये मटेरियल है वो पैरा मैग्नेटिक मटेरियल जैसा बिहेव करने लगता है और उस मिनिमम टेम्परेचर को हम बोलते हैं क्यूरीज टेम्परेचर। ठीक है, तो क्यूरीज टेम्परेचर वो टेम्परेचर है जिसमें ferromagnetic substance paramagnetic substance में चेंज हो जाता है। तो ये पूरा इसका क्यूरीज लॉ था। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे बात डायमैग्नेटिक मटेरियल की कि उसमें क्या होता है। ठीक है, इसको आप अच्छी तरीके से देख लेना।